हलो दोस्तों नमस्कर आप सभी का अमारे योटूब चेनल मोर क्रियेटिव पर स्वागत है चुनाओ से पहले सिवराज सरकार सब को कुछ करना चाहती है देखिए गुट नियूज है अच्छी कबर है एक बार आनलाइन भरती हो चुकी थी लेकिन उसमें बहुत सारी गलबड है उसको दुरस्त किया जा सके चुनाओ है चुनाओ के पहले सभी वर को खोश करना यह सरकार ने सोचा है इसलिए सरकार ने सिक्षावी भाग को आदेश दिया है कि एक सितंबर 2018 से मत्प्रदेश में अतिती सिक्षकों की पुनभरती की जाएगी वह भी आनलाइन प्रक्रि सरकारी स्कुलों में रियोग की पाने का मिलेगा यह को पदों के लिए कब से शुरू होगी प्रक्रिया? 29 अगस 2018 को पब्लिस किया गया है. आनलाइन करना होगा आवेदन. सासकी इसकुलों में अतिती सिक्षकों के नियुक्ती के लिए सासंद इस तर से एक और मोका दिये जाने का निनय लिया गया है. पूर में हुई नियुक्ती प्रक्र में सामिल हो सकते हैं. सिक्षा विभा की ओर से दोबारा नियुक्ती प्रक्रिया सुरू करने का निनय इसकुलों में खाली रह गया पदों के मद्य नजर लिया गया है. पिछले बार जो आनलाइन प्रक्रिया हुई थी, उसमें बहुत सारी गरबडियां थी, उस गरबडिय में भी आप भरना चाते हैं, उसके लिए जानकारी से अपडेट रहें, ताकि आपको इस बार दिक्कत नव हो. प्राचारियां को देना होगा नियुक्ती की जानकारी. लोग सिक्षन आयुक्ती वोर से जीला सिक्षा अधिकारी को इस आसय की सुचना जारी की गई है. सिक् सिक्षों की उपस्थिती की जानकारी 31 अगस्त तक पोर्टल पर अप्लोड की जाए. पिछले बार की जो आनलाइन भरती प्रकिरिया हुई थी, उनमें कितने पद भरे गए हैं सभी स्कूलों में, उसकी जानकारी आपको 31 अगस्त तक पोर्टल पर जारी करनी है, ताकि जो नए भरती के लिए पद आएंगे, उसी साबसे उनकी भरती होगी। ये सिक्षा भी भाग ने जिला सिक्षा अधिकारी ने प्राचारियों को निल्देश दे दिये हैं। तो उसे हटा कर इस्थगन वाले अतिती सिक्षक को नहीं रखा जाना है। सिक्षा अधिकारी ने चेताया है निर्देश के विरुद्ध अतिती सिक्षक के नियुक्ति करने वाले प्राचार के वेतन से अतिती सिक्षक के मांदे का बुक्तान किया जाएगा। आतिती सिक्षकों ने कोर्ट में आदेश दिया था कि ये आनलेन भरती प्रकेरिया ही रद की जा सके क्यों कि इस तिनी गड़बड़ियां आ रहे थी इतने भष्टाचार हो रहे थे प्राचारियों और कुछ बाबूँ के द्वारा क्या दिती सिक्षक नाकुस थे उन्होंने कोर्ट में याची का दायर की उसी को देखते विए जजोंने इस बरती पे रोक लगाई थी उसी का आदेश है कि सिक्षा विभाग ने का है सिक्षा अधिकारी ने प्राचारियों से का है कि सिक्षा विभाग के पद यदि खाली हूँ अतिती सिक्षकों के लिए उसी बेश पे अतिती सिक्षकों को रखा जाए जबर्दस्ती नहीं रखना है पूर में जो अतिती सिक्षक का से भाई बतिजवात के रूप में अतिदि सिक्षकों कु रख लिया, तो प्राचार ही उनका वेतन देंगे, ये इसपष्ट सिक्षा दिकारियों ने प्राचारियों को आउगत करा दिया है, तो इस प्रकार से थोड़ा सा नियम सक्त है, प्राचारियों के ऊपर, तो ऐसा लगता है कि जो अभी भरती प्रक्रिया चालू होगी उसमें कोई संदेनी होगा बढ़िया प्रक्रिया होगी आराम से होगी और बीना भर्ष्टाचार के होगी यही मैं आसा करता हूँ और पुना भरती हो रही है बहुत अच्छी बात है कहीं पर भी इस प्रकार की पुना भरती नहीं होती इस सरकार ने देखा है कि हमारे आतिती सिक्चक भाई बहुत परिसान हो रहे थे इसलिए उन्होंने पुना भरती किये वो भी एक वर्ष के दवरान अमारे लिए बहुत अच्छी बात है इसलिए आप तयार रहें रेडी रहें ताकि इस बार भरती में आप जाइन हो सके सिक्छा विभाग से भी एक नोटिपिकेशन आया है कि मत प्रदेश में नेमे सिक्छकों की भरती होगी उसमें भी आप लोगों को 25 परशन आरक्षन दिया जाएगा इसके लिए भी मैंने काफी वीडियो डाल रखा है और जो अतिति सिक्छक तीन साल या पांसो दिन पढ़ाया है उनको भी बोना संग दिया जाएगा पांच बोना संग और दस बोना संग तो अतिती सिक्षकों को भरती में भी सेवा मिलेगी और इस बार पुना भरती भी हो रही है इने दो-दो खुशिया मिल रही है दे रहा है दुरस्ता है अच्छा होगा जो भी हो रहा है इस प्रकार से अपडेट था अगर आपको अपडेट अच्छा लगा हो तो करपिया वीडियो को लाइक जुरूर करें और अभी तक आपने चैनल को सब्क्राइम नहीं किया है तो यूटूब चैनल सब्सक्राइब कर ले और अगले अपडेट के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दे ताकि नोटिपिकेशन आप उस सिक्रता से मिले मिलते हैं सर अगले आपके काम की ख़बर के साथ तब तक के लिए जै हिन जै भारत